जीवन में केवल वही बैक्ती सफ़ल हो पाते हैं जो अपनी कमजोरी को ताकत बनागा खड़े रहते हैं नमस्ते दोस्तों मैं रोहित बगे यहां कहानी एक मुख्य चरीत रखी है जो अपनी कमजोरी से लड़ता था और खुद को विजयी साबिक करता था एक गाउ में एक नवजवान युवक रहता था उसका नाव विजय था विजय बच्पन से ही कमजोर था और इसी की वज़य से उसे गाउं के लोगों में से हमेशा हाद से का पात्र बनना पड़ता था अपनी कमजोरी के कारार विजय अपना आत्मी स्वास हो गठा था और अपनी पढ़ाई खेल पूद और अन्य किसी छेत्रे में सपलता हासिर करने की फोसिस बार-बार नकाम्याब हो जाती थी एक दिन एक बहुत ही ग्यानी पूरुस विजय के पास आये और उसे देखकर समझ गये कि विजय के पास अध्भूद छंताएं हैं या आग्मी उसे मार्सालार्टकिक गुरी के पास ले गये गुरे ने विजय को प्रेगित किया और उसे अपनी कमजोरी को स्विकार करने की सीख दी उस ग्यानी पूरुस ने विजय को बताया कि हर कोई कमजोरी रखता है लेकिन महत तपोड़ आया है कि हम इसे कैसे स्विकार करते हैं और इसे अपना फादा कैसे उठाते हैं विजय वह आशर मार्ट में अध्भूत काम्याभी हासिद किया और उसकी पढ़ाई में भी सुधार हुगी उसने अपनी जीवन में सफलता की चोटी छोली इस कहानी से हमें यह सिख मिलती है कि हमारी कमजोरी हमारी योग्यता को कम नहीं कर सकती हमें अपनी कमजोरियां स्विकार करन चाहिए ताकि हम खुद को ससक्त बना सकें हमारे अंदर छीपी रिशमताओं को पहचानना और उन्हें सहीदिशा में उपयोग करना हमेशा फ़लता तक पहुचा सकता है यह कानी हम यह सिखाती है कि हमें हमेसा अपनी सपनों की पुर्टी के लिए अपनी छंताओं का उपय संघर्ष ऐसी चीज है जो आपको वास्तवी ग्रूप में खोजती है